उसे देख रहा है अगर मुझे एक वाक्य में कहना पड़े अरविंद केज़िवाल के घर के बाहर क्या हो रहा है तो मैं कहूंगा It is a celebration of corruption जस्ने भष्टाचार मनाने की कोशिश आम आदमी पाटी के नेता और आम आदमी पाटी के कुछ मंत्री कर रहे है ये कोई पहला केस नहीं है बोए पेड बबूल का तो आम कहां से खाए करे घोटाला शराब का तो आराम कहां से पाए ये शराब के घोटाले का विशय है और कौन सी कोट तक शराब का घोटाला नहीं पहुचा है कौन सी ऐसी एजनसी है जिस agency ने इस घोटाली की जाँच नहीं की है और कौन सा ऐसा दिल्ली वासी है कौन सा ऐसा हिंदुस्तानी है जो इस विशे के तत्थ से इस विशे के facts से अनभिग्य है हर वेक्ती जानता है कि प्रश्ण कोई आज से पूछा नहीं जा रहा है विगत तीन वर्शों से अरविं जैसा की आप बता रहे थे तो आपने exercise policy को क्यूं रद किया क्यूं उसे रद किया गया इसका जवाब आज तक नहीं मिला आपने cartelization शराब के पूरे तंत्र में कैसे आप लेके आ सकते थे आपकी खुद की exercise department ने आपसे कहा था कि exercise की policy उचित नहीं है शराब का कारोबार सर privatization नहीं होना चाहिए आपने उसे रद्दी के टोक्री में क्यूं फेका खुद के सरकार के बड़े विभाग द्वारा दिया हुआ जो advice था उसे क्यूं नहीं माना blacklisted company को आगे बढ़ा करके अपने यारों को अपने दोस्तों को ठेका देने का काम क्यूं किया सबसे बड़ा प्रशन उड़ता है पहले 5 प्रतीशत कमीशन दिया जाता था आपने बढ़ा करके 12 प्रतीशत कमीशन किया और backdoor कमीशन जो 7 प्रतीशत की अधिक कमीशन थी वह आपने black money की रूप में receive किया क्या दिल्ली की जनता समझती नहीं है क्या हिंदुस्तान की जनता इन बारिकिय को जानती नहीं है विजेन आयर कौन था आज recorded statement है statements है ED के पास CBI के पास उन तमाम जाच एजनसियों के पास जिन लोगों ने कई करोड रुपे किक बैक के रूप में receive किया और receive करके इसको कहां कहां ठीका नहीं लगाया किस bag में इन्हें लेके गया गया ये सारे विशे महीने से मनीश शिशोदिया इसी विशय में जेल के सलाखों के पीछे हैं कोई ऐसा कोट हिंदुस्तान में बाकी नहीं है जहां आम आदमी पार्टी और अरविंद के जरिवाल जी ने जाके जूट का पुलिंदा फैलानी की कोशिच नहीं की हो मगर उसके बावजूद किसी कोट से मनीश शिशोदिया को रिलीफ नहीं मिला संजय सिंग बड़े बड़े भाशन दे रहे थे जेल के अंदर हैं आज भी उन्हें रिलीफ नहीं मिला है तत्यों के आधार पर काम करती है कोट तत्यों के आधार पर काम करते हैं यह जो जांच एजनसी है यह गेट के बाह से ड्रामा से कुछ नहीं होता है अतसी जी कह रही है अरविंद केज़ जी वाल एक व्यक्ति नहीं है ठीक है संबित पात्रा का आप सुन रहे थे धनेंदर बारदवाज बहुत देर से से रिस्पॉंड करना चाह रहे थे धनेंदर जी बीजेपी कह रही है कि कोर्ट से राहत नहीं मिली एजेंसी तो अपना काम करेगी जब एजेंसी काम कर रही है तो आप